Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने Graph Concepts and Qns के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 20 करने जा रहे हैं, ठीक है। और मैंने याद करो लास्ट टू वीडियोस यानी कि 19 और 18 मेरे वीडियो नंबर है जो, उसमें हमने DSU पढ़ा था। मैंने आपको DSU के बारे में कुछ चीज़ें बताई थी, ठीक है। तो आज हम DSU के क्वेश्चंस बनाएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या होगा आज हमारा, detect cycle using disjoint set union, यानी कि DSU की मदद से हम साइकिल भी डिटेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो चलो देखते हैं यार, ये अमेजन, Microsoft, Google ने पूछा है इस पर, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है DSU, ठीक है। तो इनपुट में कुछ ऐसा दे रखा है कि total V is equal to three vertices तीन होंगे और एजेस दे रखे हैं, ठीक है। अनडायरेक्टेड Graph है, देखो 0 से 1 और 2 है, ये 0 है, अ, तीन एजेस होंगे, तीन नोड्स है ना, 0 1 2, 0 1 2 ऐसा दे रखा है। देखते हैं एडजेसेंसी लिस्ट भी दे रखा है, 0 से 1 एक एज है और 0 से 2 भी एज है, 1 से 0 तो जा ही रहा है, 1 से 2 भी, 1 से 2 है, ठीक है। 2 से 0 है ही, 2 से 1 भी है, ठीक है। तो हमें ये डिटेक्ट करना है कि साइकिल है कि नहीं with the help of DSU। तो याद करो हमने BFS से DFS से एक अनडायरेक्टेड Graph में साइकिल डिटेक्ट कर लिया था, राइट। हमें अब आता है वो, है ना। अब <clears throat> हम क्या करेंगे, DSU की मदद से साइकिल डिटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर ट्रू होगा, ऑब्वियस है साइकिल आपको दिख रहा होगा, है ना। तो चलो देखते हैं कैसे DSU से सॉल्व कर सकते हैं इसको। तो मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि जब भी DSU से मुझे कुछ बनाना होता है ना, तो आप याद करो DSU में दो ही फंक्शंस होते हैं, एक तो फाइंड होता है और एक होता है यूनियन। तो पहले तो मैं आंख बंद करके ना फाइंड और यूनियन लिख देता हूँ भाई कोड, बाद में देखा जाएगा क्या क्या करना है, बट ये दोनों तो लिख ही देता हूँ क्योंकि ये दोनों का कोड तो ऑब्वियस है, फाइंड और यूनियन कोड हमेशा सेम होता है, है ना। तो ये चिपका दूंगा मैं, ठीक है। तो अब, अब समझते हैं कि इसको बनाएंगे कैसे, ओके। तो देखो ये हमारा इनपुट था, ठीक है। तो यार DSU में मैंने क्या बोला था, हम क्या करते थे कि स्टार्टिंग में सारे जो नोड्स होते थे, 0 हो गया, 1 हो गया, 0 1 2, सारे अलग-अलग सेट में होते थे और वो लोग अपने ही सेट के मालिक होते थे, है ना। तो 0, आ, किस सेट का मेंबर है, 0 का अपना एक सेट है, 1 का अपना एक सेट है, 2 का अपना एक सेट है, ठीक है। और वो अपने अपने सेट के ये लोग मालिक हैं, ठीक है, पेरेंट है। मतलब जी अगर मैं पूछूंगा <clears throat> कि भाई फाइंड 0, है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि 0 का पेरेंट कौन है, खुद 0 है, क्योंकि वो अकेला है अभी अपने सेट में। तो फाइंड 0 क्या होगा, जगह 0 हो जाएगा, है ना। फाइंड 1 क्या होगा, 1 हो जाएगा, फाइंड 2 क्या होगा, 2 हो जाएगा, है ना। तो ये आपको याद होगा, इसीलिए मैंने बताया था वीडियो नंबर 18 और 19 देख लेना, DSU मैंने अच्छे से समझाया है, ठीक है। तो अभी याद करो पेरेंट वेक्टर जो होता था, ज़ीरो वन टू का पेरेंट वेक्टर स्टार्टिंग में क्या होगा कि ज़ीरो का पेरेंट खुद ज़ीरो होगा, वन का पेरेंट खुद वन होगा, टू का पेरेंट खुद टू होगा। सब अपने अपने सेट के मालिक हैं क्योंकि वो लोग अपने अपने सेट में भी अकेले हैं, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं ना, एक एक करके एडजेसेंसी लिस्ट में ये हमारा ए डी जे दे रखा है, प्रोसेसिंग करते हैं उसका, ठीक है। तो अभी हम आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारा क्या दे रखा है, ज़ीरो से वन एक एज है ना, ज़ीरो से वन एक एज है, ठीक है। ज़ीरो से वन एज एक एज है, तो एक काम करते हैं ना, ज़ीरो है और वन है, है ना, ये एज है। तो पहले बोलते हैं ज़ीरो का निकाल लेते हैं कि ज़ीरो किस सेट को बिलोंग करता है, ठीक है। तो फाइंड ज़ीरो करेंगे, फाइंड ज़ीरो, तो पता चलेगा कि भाई ये तो ज़ीरो सेट को बिलोंग करता है ना, इसका पेरेंट खुद ज़ीरो है, ठीक है। इसी तरह फाइंड वन करेंगे, है ना, फाइंड वन करेंगे, इसका, इसका पेरेंट खुद वन है। तो मतलब दोनों का पेरेंट अगर अलग-अलग है, मतलब दोनों अलग-अलग सेट को बिलोंग भी कर, बिलोंग करते हैं, है ना। और सही बात भी है, देखो अभी दोनों अलग-अलग सेट में हैं, तो फाइंड अगर दोनों अलग-अलग सेट में हैं, ठीक है, और यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन में कि भाई ज़ीरो से वन एक एज है, तो ठीक है दोनों को एक सेट में हमें यूनियन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब दोनों को एक सेट में लाना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, ये सेट को इरेज कर देते हैं और बोल देते हैं कि ज़ीरो और वन अब एक सेट में बिलोंग करते हैं, दोनों में कनेक्शन है ऑलरेडी, ठीक है। चलो ये तो समझ में आ गया। अब ज़ीरो से वन वाला एज हमने प्रोसेस कर लिया है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, ज़ीरो से टू है ना, वन तो हो गया, ज़ीरो से टू, ठीक है, तो ज़ीरो ये हो गया और टू ये हो गया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, पहले ज़ीरो का निकालते हैं, ज़ीरो का पेरेंट कौन है, हाँ, और यह जब मैंने ज़ीरो और वन को यूनियन किया था, ये यूनियन जब हमने कर लिया था, तो मैं बोलता हूँ कि चलो ठीक है ज़ीरो ही मेरा पेरेंट होगा इस पूरे सेट का, इस पूरे सेट का मालिक ज़ीरो होगा, मतलब इस सेट का जो पेरेंट होगा वो ज़ीरो ही होगा, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं पूछूँगा कि वन का पेरेंट कौन है, तो वन का पेरेंट ज़ीरो होगा ना, तो यहाँ पर भी अपडेट करना पड़ेगा पेरेंट वाले वेक्टर में। ये सब चीज़ें आपको बता रखी है मैंने वीडियो नंबर एटीन और नाइनटीन में, ठीक है। तो वन का पेरेंट भी ज़ीरो है, तो ठीक है। अब ज़ीरो टू की बात करते हैं, तो सिमिलरली फाइंड ज़ीरो करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो का पेरेंट कौन है, ज़ीरो है। फाइंड टू करेंगे तो क्या आएगा, टू अभी खुद एक अलग सेट में है, वो खुद का पेरेंट है भाई, ये रहा, फाइंड टू का वैल्यू टू आ जाएगा, है ना। तो दोनों अलग अलग सेट में है, इसका मतलब क्योंकि दोनों का पेरेंट अलग अलग है, इसका मतलब क्या हुआ, ज़ीरो और टू को मैं जब एज है तो ठीक है एक सेट में ला दो सबको, दोनों को, तो एक सेट में ला देते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, इन दोनों को एक सेट में ले आते हैं और बोल देते हैं कि भाई अब इस सेट का मालिक ज़ीरो ही है अभी भी, लेकिन ज़ीरो और टू एक सेट में आ चुके हैं। चलो ठीक है, तो ज़ीरो और वन और ज़ीरो और टू का हमने प्रोसेस कर लिया, ठीक है। अब एक बात बताओ, ज़ीरो और वन को जब प्रोसेस कर लिया है ना, तो वन और ज़ीरो को क्यों प्रोसेस करोगे भाई दोबारा, क्योंकि ज़ीरो और वन में अगर एज है ना, ज़ीरो और वन है, तो वन और ज़ीरो में क्यों करोगे, बात एक ही है। ज़ीरो से वन एज को आपने प्रोसेस कर लिया तो वन से ज़ीरो एज को क्यों प्रोसेस करोगे, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। तो ज़ीरो से वन हमने कर लिया था। अब देखो जब वन में आए यहाँ पर, तो वन से ज़ीरो को क्यों प्रोसेस करोगे, वो तो हो चुका होगा ना यहाँ पीछे, ये रहा कर चुका है हमने ज़ीरो से वन, ठीक है। तो इसको स्किप कर देंगे। वन से टू हमने कर रखा है अब इससे पहले, नहीं नहीं कर रखा है, है ना। तो ठीक है, वन से टू का जो एज है उसको निकालते हैं, मतलब ये बोल रहा है कि वन से टू के बीच में एक एज है, ठीक है। तो वन का पेरेंट कौन है, वन का पेरेंट, और हाँ लास्ट टाइम हमने टू का पेरेंट अपडेट नहीं किया था, कर देते हैं, ठीक है, यहाँ कर देते हैं, ठीक है। फिर से आते हैं यहाँ पर, वन का पेरेंट कौन है, तो क्या करेंगे, फाइंड वन, वन का पेरेंट कौन है भाई, वन का पेरेंट ज़ीरो है, है ना। फाइंड टू, टू का पेरेंट कौन है, टू जिस सेट का है उस सेट का पेरेंट कौन है, ज़ीरो है, ज़ीरो। दोनों एक ही सेट को बिलोंग करते हैं, है ना। अगर दोनों एक ही सेट को बिलोंग करते हैं मतलब पता है ये क्या बोल रहा है कि ऑलरेडी ज़ीरो और टू में कनेक्शन था, पहले थे, दोनों एक ही सेट में है, फिर आप क्या कर रहे हो, वन और टू को कनेक्ट करना चाह रहे हो। ऑलरेडी वन और टू कनेक्टेड थे, सेम सेट में थे, और आप फिर से कनेक्ट करना चाह रहे हो। इसका मतलब क्या हुआ, दोनों के ये मतलब पक्का साइकिल रहा होगा तभी ऐसा कंडीशन आ रहा है कि दोनों का पेरेंट जो है ना सेम आ गया, ठीक है। पेरेंट सेम नहीं आता था तो यूनियन निकाल देते थे, लेकिन अब क्या हो रहा है ना कि ऑलरेडी हमने वन और टू को पता कर रखा कि दोनों सेम सेट को बिलोंग करते थे। जब दोबारा जब निकाला ना हमने यहाँ वन और टू का, तो देखा अरे ये तो ऑलरेडी सेम सेट में है क्योंकि दोनों का पेरेंट सेम है, इसका मतलब पक्का साइकिल रहा होगा। और सही बात भी है, देखो यहाँ पर साइकिल है एक्चुअली में, ठीक है। तो DSU, इसका मतलब क्या हुआ कि DSU का से अगर साइकिल डिटेक्ट करना हुआ ना तो सिंपल पता है आपको क्या करना है, जितने एजेस दे रखे हैं ना, जितने एजेस दे रखे हैं सारे एजेस को प्रोसेस कर लो। जैसे ये A B C D E F, सारे एजेस को प्रोसेस कर लो, सबका पेरेंट निकाल लो, ए और बी का पेरेंट निकाल लो। अगर दोनों पेरेंट अलग अलग हैं, मतलब दोनों अलग अलग सेट में रहे होंगे, तो दोनों का यूनियन कर दो, ठीक है। अगर अलग अलग सेट में है तो, अगर दोनों का पेरेंट अलग है मतलब अलग सेट में होगा, और और अगर अलग सेट में नहीं है, दोनों सेम ही सेट में है, और फिर मैं बोल रहा हूँ कि भाई दोनों का ये दोनों सेम कनेक्टेड है, मतलब दोनों ऑलरेडी सेम सेट में है, ठीक है, और, और मैं फिर से बोल रहा हूँ कि सी और डी में एक एज है, इसका मतलब क्या हुआ कि पक्का साइकिल रहा होगा तभी होगा। तो सिंपल सी कहानी पता है क्या है कि अगर पेरेंट सेम हुआ तो साइकिल है, ठीक है, एल्स अगर पेरेंट सेम नहीं है तो यूनियन निकाल दो, एज सिंपल एज that. यही दो लाइन से ही क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो मैं फिर से एक बार ये काम करते हैं, एक छोटा सा एग्जांपल और लेते हैं जिससे ये पता चल जाते हैं, चल जाए कि हाँ ये सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो देखो इस बार मैं इस एग्जांपल को ले रहा हूँ, इसमें साइकिल तो है नहीं, तो देखते हैं काम करता है कि नहीं, ठीक है। पहले क्या है भाई, पहले ये है ज़ीरो से वन वाला एज है, तो ठीक है ज़ीरो का पेरेंट निकाल लेते हैं, फाइंड ऑफ ज़ीरो। तो ज़ीरो का पेरेंट क्या है, स्टार्टिंग में तो सारे अलग अलग हैं, तो सारे अलग अलग सेट के होंगे, तो ज़ीरो का पेरेंट खुद ज़ीरो होगा, फाइंड ऑफ वन, वन का पेरेंट खुद वन होगा, तो दोनों, दोनों का पेरेंट अलग अलग है, मतलब दोनों अभी अलग अलग सेट में है, तो दोनों को मर्ज कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या किया मैंने, ज़ीरो और वन को एक सेट में ला दिया। चलो ठीक है, बढ़िया है। अब आते हैं यहाँ पर, वन से ज़ीरो, भाई ज़ीरो से वन देख रखा है तो वन से ज़ीरो में दोबारा क्यों जाओगे, है ना, तो इसको स्किप मारते हैं। वन से टू, हाँ टू, वन से टू हमने नहीं कर रखा तो वन से टू का देखते हैं। तो पहले वन का निकालेंगे, वन का पेरेंट कौन है, फिर टू का पेरेंट कौन है। तो वन का पेरेंट कौन है भाई, वन का पेरेंट ज़ीरो है, क्योंकि दोनों एक सेट में थे, मैंने ज़ीरो को पेरेंट बनाया था। तो वन का पेरेंट ज़ीरो, टू का पेरेंट कौन है, टू का पेरेंट खुद टू है, क्योंकि वो अपना एक सिंगल सेट में है। दोनों का पेरेंट सेम नहीं है, है ना, इसका मतलब दोनों को यूनियन निकाल सकते हैं। तो चलो यूनियन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये एक सेट में आ जाएगा ना, वन और टू एक सेट में आ जाएगा। और अभी भी पेरेंट मैंने ज़ीरो को मान रखा है, ठीक है। वन से टू भी हो गया, ज़ीरो को तो नहीं लेना था। अब आते हैं यहाँ पर, ये हो गया है, अब आते हैं यहाँ पर, ठीक है। टू से वन, भाई टू से वन क्यों निकालोगे, वन से टू तो चेक, चेक कर ही रखा है तुमने, वन से टू तो चेक कर ही रखा, तो टू से वन क्यों चेक कर रहे हो दोबारा, तो इसको नहीं करेंगे। तो कहीं पर भी हमें ऐसा मिला क्या कि फाइंड करने पे दोनों का पेरेंट सेम हुआ हो? नहीं हुआ, है ना। तो इसका मतलब साइकिल नहीं है, और सही बात है साइकिल नहीं है, है ना। और एक चीज़ देखो, मैंने क्या बोला था, ज़ीरो से वन हमने निकाल रखा है, तो वन से ज़ीरो क्यों निकालोगे, है ना। तो उसका चेक डाल लेंगे ना, और क्या। पहले याद करो, पहले मैंने ज़ीरो का देखा, फिर वन का देखा, फिर टू का देखा, ठीक है। तो ज़ीरो का पहले देखा होगा तो ज़ीरो से वन चले गए, हमने एक्सप्लोर कर लिया। फिर जब वन का देख रहे थे तो मैंने क्या बोला, ज़ीरो पे दोबारा मत जाना, क्योंकि ज़ीरो का हमने निकाल रखा होगा पहले, ठीक है। ठीक है, ज़ीरो का मत देखना, वन के बाद टू का देख लेना, है ना। ज़ीरो हमने स्किप कर दिया था यहाँ। सिमिलरली जब टू का देखा था तो टू से ना ज़ीरो बोला मैंने, टू से वन है ना, सॉरी टू से वन था ना, तो मैंने बोल, मैं क्या बोल रहा हूँ, टू से वन क्यों देखोगे, वन से टू देख रखा ऑलरेडी तुमने, है ना। तो पता है इसके लिए सिंपल सा चेक क्या डाल लेना, देखो तो ज़ीरो से वन जा रहे हैं, वन से ज़ीरो नहीं जा रहे हैं, मतलब ज़ीरो था, ज़ीरो से वन तो जा सकते थे, ठीक है, लेकिन वन से ज़ीरो नहीं जाने दे रहा हूँ मैं, क्योंकि ऑब्वियस है वन से ज़ीरो क्यों जाऊँगा जब मैं ज़ीरो से वन कर रखा हूँ तो। तो ऐसा चेक डाल लेंगे कि ज़ीरो से वन है और वन से टू भी जा सकते हैं, है ना। लेकिन याद करो वन से मैं ज़ीरो दोबारा नहीं जा रहा था, है ना, वन से ज़ीरो नहीं जा रहा था। तो ऐसा चेक डाल लेंगे कि यू से जो मुझे वी जाना है ना, यू से जो मुझे वी जाना है, दोनों में ये, ये कंडीशन होना चाहिए, if u is less than v, है ना, तभी चेक करो दोनों का पेरेंट। मैं यहाँ वही कर रहा था ना, देखो इसको इरेज कर लेते हैं, यहाँ इरेज कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या था, वन था ये, तो देखो मैंने क्या बोला था, ज़ीरो से वन तो जा सकते हैं क्योंकि देखो वन बड़ा है, वी बड़ा है ना, ये रहा वी ये है, यू ये है, तो चेक कर सकते हैं, दोनों का चेक करते हैं। तो ज़ीरो का पेरेंट निकाला, वन का पेरेंट निकाला, दोनों का पेरेंट अलग अलग था, दोनों का यूनियन कर दिया था, ज़ीरो और वन एक सेट में आ गए थे। उसके बाद वन से मैंने क्या बोला, ज़ीरो पे नहीं देखेंगे क्योंकि ज़ीरो वन मेरा यू हो जाएगा, ज़ीरो we हो जाएगा, तो you less than we तो यहाँ है नहीं, तो इसको स्किप मार देंगे, है ना। वन से टू कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं। तो वन का पेरेंट कौन है, ज़ीरो, टू का पेरेंट कौन है, खुद टू है, तो दोनों का हमने यूनियन निकाल दिया था, टू भी यहाँ आ गया था, ठीक है, बढ़िया।
और फिर अब आते हैं यहाँ पर, टू से वन जा सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये यू है और ये वी है, तो you less than we थोड़ी है यहाँ पर, है ना। तो u less than v check लगाने से हम बच जाएंगे, क्योंकि टू से वन क्यों करोगे यार, वन से टू कर रखा है ऑलरेडी तो, है ना, अनडायरेक्टेड एज है, तो वन से टू कर रखा है तो ज़ीरो टू से वन देखने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, वरना आप तो बोल दोगे कि ये तो साइकिल है दोबारा, है ना, इसलिए दोबारा उसी एज में मैं नहीं देखूंगा वापस, है ना। तो बड़ा सिंपल सा इसका कोड होगा। मैंने क्या बोला कि मैं int I is equal to zero से स्टार्ट करूँगा, आई लेस देन जितने वर्टिसीज हैं आई प्लस प्लस, ठीक है। और मैंने क्या बोला, आई ना बोल के मैं यू बोलता हूँ ना, यू ज़्यादा अच्छा लगेगा सुनने में, यू यू यू, है ना। टोटल वर्टिसेस है कैपिटल वी, ठीक है। और इस यू से मैं कहाँ कहाँ जा सकता हूँ, वही पुराना code int and v A D J of U, ठीक है। और मैंने क्या बोला था, कब चेक करेंगे, जब you less than we हुआ तभी चेक करेंगे, वरना चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्या बोला था याद करो, मैंने बोला दोनों का पेरेंट निकाल लेंगे, ठीक है। इंट, पेरेंट ऑफ यू क्या होगा, find of u, simple find और यूनियन का कोड हम चिपका देंगे जो सीखा है हमने। Int parent of v, find of v कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर चेक डाल देंगे कि भाई अगर दोनों का पेरेंट you बराबर हो गया, दोनों का पेरेंट, है ना, दोनों का पेरेंट अगर बराबर हो गया, सेम सेट को बिलोंग कर रहे हैं, तो हम रिटर्न ट्रू कर देंगे, भाई साइकिल है, ठीक है। और अगर इक्वल नहीं हुआ तो मैंने क्या बोला था, दोनों का यूनियन कर देंगे, सेम सेट में डाल देंगे यू को और वी को, काम खत्म। और यूनियन का कोड और फाइंड का कोड हमने चिपका रखा होगा ऑलरेडी, जो हमने वीडियो नंबर 18 और 19 में सीखा होगा, तो हमने कोड ऑलमोस्ट लिख ही दिया है, सेम स्टोरी वाला कोड उतार दिया, नथिंग एल्स, है ना। तो और हाँ मैं बताता हूँ, DSU पे और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनेंगे, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ईजी लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलो इसका कोड कर लेते हैं, गीक्स फॉर गीक्स में दे रखा है ये क्वेश्चन, तो उसी को सॉल्व करते हैं DSU से, ठीक है। तो चलो गीक्स फॉर गीक्स में ये क्वेश्चन है detect cycle using DSU, इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। बिल्कुल सेम तरीके से बताएंगे जो हमने बताया था। तो याद करो मैंने बोला था ना, जब भी DSU का क्वेश्चन आता ना, पता है मैं क्या करता हूँ, जो फाइंड और यूनियन का कोड था ना वो चिपका देता हूँ, ठीक है। और याद करो मैंने आपको सिखाया भी था कि DSU को आप ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हो, है ना, पाथ कॉम्प्रेशन से और रैंक के इम्प्लीमेंटेशन से। तो ठीक है, वही वाला चिपका देते हैं ना, तो चलो वही वाला चिपका देते हैं। ये मैंने लिख रखा है मेरे आप आ, ये मेरे जाओगे ना गिटहब रिपोजिटरी में, तो डिसजॉइंट सेट का एक अलग से रिपो बना रखा है मैंने। तो मैंने क्या करता हूँ, बस यहाँ से इसको चिपका देता हूँ। ये मेरा यूनियन और फाइंड का कोड है विथ पाथ कंप्रेशन ऑल्सो, ठीक है। तो चलो इसको मैंने यहाँ पर चिपका दिया, ठीक है। और ठीक है, ये तो हमारा काम हो गया, इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ, बस इतना ही काम है मेरा। और मैंने क्या बोला था कि मैं यहाँ पर फॉर लूप लिख लूँगा, int u is equal to zero, u less than v से यू प्लस प्लस, है ना। और यहाँ से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, int and v A D J of u, है ना। और मैंने क्या बोला, कब चेक करेंगे, जब यू लेस देन वी हो तभी, है ना, क्योंकि फिर वही है, रिपीट, आप सेम एज को रिपीट नहीं करना चाहते हो, दैट इज़ वाई ये वाला चेक मैंने डाला है, ठीक है। इंट मैं parent of u is equal to find of u कर देंगे simple, int parent of v is equal to find of v कर देंगे सिंपल। और मैंने क्या बोला कि if parent of u is equal to is equal to parent of v हो जाता है तो भाई पक्का साइकिल है, रिटर्न ट्रू कर दो, है ना, रिटर्न ट्रू कर दिया। अगर ऐसा नहीं है तो भाई यूनियन कर दो, यूनियन किसका किसका करना है, यू का और वी का यूनियन कर दो, सेम सेट में डाल दो, ठीक है। और पूरा फॉर लूप खत्म हो गया, लास्ट में हम रिटर्न फॉल्स कर देंगे कि भाई कहीं पर साइकिल नहीं मिला। रन करके देखते हैं, देख लो कितना सिंपल है, इसीलिए DSU बड़ा इंटरेस्टिंग है, अच्छा भी है। दो ही फंक्शन है, आपका काम खत्म हो जाएगा। हमने क्या गड़बड़ करी है, लेट्स सी, वेक्टर, अच्छा पेरेंट और रैंक का साइज हमने डिसाइड ही नहीं किया ना। Parent, parent dot resize, parent का साइज कितना होगा, जितने नंबर ऑफ नोड्स हैं हमारे पास, और पेरेंट ये हो गया, और रैंक भी डिफाइन कर लेते हैं, रैंक डॉट रिसाइज, इसका भी साइज भी होगा। और याद करो स्टार्टिंग में इनिशियलाइज कर देते हैं ना, int i is equal to zero, i less than v, i plus plus, है ना। स्टार्टिंग में क्या होता था, पेरेंट ऑफ आई खुद आई होता था, और सभी के रैंक स्टार्टिंग में वन रखते थे, याद है, है ना। तो अब देखते हैं रन करके, अब रन हो जाना चाहिए। ये हमने इनिशियलाइजेशन बस मिस कर दिया था। लेट्स सी, हम्म, चल गया है, सबमिट करके देख लेते हैं, सारे टेस्ट केसेस पास हो गए, यस सॉल्व हो गया, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और अच्छा भी लग रहा होगा आपको कि आपने DSU, है ना, इतना हाइप टॉपिक का क्वेश्चन अब हमने बनाना स्टार्ट कर दिया, और आगे और भी अच्छे क्वेश्चन देखेंगे DSU पे, ठीक है। तो see you guys in the next video, bye bye.